नमस्कार दोस्तों दोस्तों 2 जून 2020 को निर्जला एकादशी है। साल भर में 24 एकादशी आती है। इनमें निर्जला एकादशी को सबसे श्रेष्ठ माना गया है। इसे भीमसेनी एकादशी भी कहा गया है, क्योंकि महर्षि वेद व्यास के अनुसार भीमसेन ने इसे धारण किया था। मान्यता यह है कि इस एकादशी का व्रत रखने से ही साल में आने वाली समस्त एकादशी का फल प्राप्त होता है। इस व्रत में सूर्योदय से द्वादशी के सूर्य तक जल न पीने का विधान होने के कारण इसे निर्जला एकादशी कहते हैं। इस दिन निर्जल रहकर भगवान विष्णु की आराधना विधान होता है। इस व्रत से दीर्घायु और मोक्ष की प्राप्ति होती है। निर्जला एकादशी पर अपने दुर्भाग्य को दूर करने के लिए शाम के समय कुछ उपाय कर सकते हैं। निर्जला एकादशी पर नमक का दान करने से बुरा समय दूर होता है और श्रेष्ठ भोजन की प्राप्ति होती है। एकादशी के दिन तिल का दान करने से शक्ति मिलती है और मृत्यु का भय दूर होता है। निर्जला एकादशी के दिन जो व्यक्ति घी का दान करते हैं, उनकी शारीरिक कमजोरी दूर होती है। एकादशी के दिन कपड़ों का दान करने से आपकी उम्र बढ़ती है और आपकी काया निरोगी रहती है। निर्जला एकादशी के दिन जो लोग अनाज का दान करते हैं, उनके घर में कभी अन्न की कमी नहीं रहती, हमेशा उनके अन्न के भंडार भरे रहते हैं। निर्जला एकादशी के दिन भगवान को गुड़ का भोग लगाने से वह शीघ्र प्रसन्न होते हैं। जो व्यक्ति गुड़ का दान करते हैं, उन्हें हमेशा शुद्ध और मनचाहा भोजन प्राप्त होता है। निर्जला एकादशी में ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। इस दिन गोदान करने का भी विशेष महत्व होता है। दोस्तों, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए।